अस्सलाम वालेकुम। उर्दू ज़बान की दूसरी किताब का आज पढ़ेंगे हम सबक नंबर सिक्स। पाठ का नाम है पन चक्की। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखना, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना। तो आइए अब हम पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहर पर चल रही है पनचक्की, नहर पर चल रही है पनचक्की, धुन की पूरी काम की पक्की, धुन की पूरी काम की पक्की। बैठती तो नहीं कभी थक कर, बैठती तो नहीं कभी थक कर, तेरे पहिए को है सदा चक्की, तेरे पहिए को है सदा चक्की। पीसने में नहीं लगी कुछ देर, पीसने में नहीं लगी कुछ देर, तूने झटपट लगा दिया एक ढेर, तूने झटपट लगा दिया एक ढेर। लोग ले जाएँगे समेट समेट, लोग ले जाएँगे समेट समेट, तेरे आटा भरेगा कितने पेट, तेरा आटा भरेगा कितने पेट। शहर के शहर हैं तेरे मोहताज, शहर के शहर हैं तेरे मोहताज, भर के लाते हैं गाड़ियों में अनाज, भर के लाते हैं गाड़ियों में अनाज। तू बड़े काम की है ए चक्की, तू बड़े काम की है ए चक्की, काम को तेरे काम को कर रही है तय चक्की, काम को कर रही है तय चक्की। ख़त्म तेरा सफ़र नहीं होता, ख़त्म तेरा सफ़र नहीं होता, नहीं होता मगर नहीं होता, नहीं होता मगर नहीं होता। मेह बरसात हो या पानी आंधी, मेह बरसात हो या पानी आंधी, तूने चलने की शर्त है बांधी, तूने चलने की शर्त है बांधी। तू बड़े काम की है ए चक्की, तू बड़े काम की है ए चक्की, मुझको भाई है तेरी ले चक्की, मुझको भाई है तेरी ले चक्की। इल्म सीखो सबक पढ़ो बच्चों, इल्म सीखो सबक पढ़ो बच्चों, और आगे चलो बढ़ो बच्चों, और आगे चलो बढ़ो बच्चों। खेलने कूदने का मत लो नाम, खेलने कूदने का मत लो नाम, जब तक काम जब तक कि हो न जाए तमाम, काम जब तक कि हो न जाए तमाम।
जब निपट जाए काम तब है मज़ा, जब निपट जाए काम तब है मज़ा, खेलने खाने और सोने का, खेलने खाने और सोने का। दिल से मेहनत करो खुशी के साथ, दिल से मेहनत करो खुशी के साथ, ना कि उकता के खामोशी के साथ, ना कि उकता के खामोशी के साथ। देख लो चल रही है पन पन चक्की, देख लो चल रही है पनचक्की, धुन की पूरी काम की पक्की, धुन की पूरी काम की पक्की। इसी पाठ को हम एक बार और पढ़ेंगे। नहर पर चल रही है पनचक्की, धुन की पूरी काम की पक्की, बैठती तो नहीं कभी थक कर, तेरे पहिए को है सदा चक्की। पीसने में नहीं लगी कुछ देर, तूने झटपट लगा दिया एक ढेर। लोग ले जाएँगे समेट समेट, तेरा आटा भरेगा कितने पेट। शहर के शहर हैं तेरे मोहताज, भर के लाते हैं गाड़ियों में अनाज। तू बड़े काम की है ये चक्की, काम को कर रही है तय चक्की। ख़त्म तेरा सफ़र नहीं होता, नहीं होता मगर नहीं होता। मेह बरसात हो या पानी आंधी, तूने चलने की शर्त है बांधी। तो बड़े काम की है ये चक्की, मुझको भाई है तेरी ले चक्की। इल्म सीखो सबक पढ़ो बच्चों, और आगे चलो बढ़ो बच्चों। खेलने कूदने का मत लो नाम, काम जब तक कि हो ना जाए तमाम। जब निपट जाए काम तब है मज़ा, खेलने खाने और सोने का। दिल से मेहनत करो खुशी के साथ, न कि उकता के खामोशी के साथ। देख लो चल रही है पनचक्की, धुन की पूरी काम की पक्की। इसी वीडियो में हम सबक नंबर सेवन भी पढ़ेंगे। पाठ का नाम है एक शेर और चीता। एक शेर और चीता। नंबर वन, एक शेर और चीते ने मुत्तफिक होकर बड़ी कोशिश और दौड़ धूप के बाद हिरन का बच्चा शिकार किया। एक शेर और चीते ने मुत्तफिक होकर बड़ी कोशिश और दौड़ धूप के बाद हिरन का बच्चा शिकार किया। हिस्सा तकसीम करते वक्त दोनों में अनबन हो गई। हिस्सा तकसीम करते वक्त दोनों में अनबन हो गई। नंबर टू, थे दोनों गुस्सावर, थे दोनों गुस्सावर यहाँ तक कि नौबत पहुँची कि एक ने दूसरे पर हमला किया। यहाँ तक कि नौबत पहुँची कि एक ने दूसरे पर हमला किया और खूब कुश्तम कुश्ता हुई और खूब कुश्तम कुश्ता हुई। उसने उसको झंझोड़ा, उसने उसको झंझोड़ा, दांतों और पंजों से मारे, दांतों और पंजों के मारे। दोनों लहूलुहान हो गए, दोनों लहूलुहान हो गए। आखिर बेदम होकर अलग अलग जा बैठे, आखिर बेदम होकर अलग अलग जा बैठे। नंबर थ्री, इतने में एक लोमड़ी जो इसी ताक में बैठी थी, इतने में एक लोमड़ी जो इसी ताक में बैठी थी, चुपके से आई और शिकार उठाकर चंपत हुई, चुपके से आई और शिकार उठाकर चंपत हुई। इन दोनों में इतनी शक्ति कहाँ बाकी थी, इन दोनों में इतनी शक्ति कहाँ बाकी थी कि उससे अपना शिकार छीन लेते, कि उससे अपना शिकार छीन लेते। नंबर फोर, जब लोमड़ी शिकार ले उड़ी, जब लोमड़ी शिकार ले उड़ी तो शेर और चीते ने अपनी करतूत पर निहायत पशेमान हुए। तो शेर और चीते अपनी करतूत पर निहायत पशेमान हुए। जो गुस्से में आपे से बाहर न होते, जो गुस्से में आपे से बाहर न होते, तो यूँ जख्म खाते ना माल अपना खोते, तो यूँ जख्म खाते ना माल अपना खोते।